Hello everyone, welcome back to my YouTube channel journey of study. तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे new NCERT math class ninth chapter two polynomials exercise 2.1 आज हम पढ़ेंगे। इससे पहले बच्चों जो मैंने इंट्रोडक्शन वीडियो बनाई है आप उसको एक बार ज़रूर देखें। उसको देखने से आप इस एक्सरसाइज को आप अपने आप ही कर दोगे, ठीक है। फिलहाल मैं यहाँ पर आपको जब भी करा देता हूँ। अब ध्यान से देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, which of the following expression are polynomial in one variable. कह रहे हैं कि आपको कुछ एक्सप्रेशन दिए गए हैं नीचे, इसमें आपको ये बताना है कि वो मतलब कौन कौन से वन वेरिएबल वाले पॉलिनोमियल हैं एंड विच आर नॉट, और कौन वन वेरिएबल वाले पॉलिनोमियल्स नहीं हैं। State reason for your answer. जो आपको आंसर देना है वो एक रीज़न के साथ देना है। तो आइए मैं आपको बता देता हूँ बच्चों। देखो ये एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है जिसमें कि तीन टर्म दी गई हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, इसमें वेरिएबल देखो, यहाँ भी एक्स है यहाँ भी एक्स है। तो बच्चों ए बी सी डी को ना वेरिएबल बोलते हैं, तो ये वन वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल है। पॉलिनोमियल क्यों है? क्योंकि वेरिएबल की पावर बच्चों होल नंबर है। जब वेरिएबल की पावर होल नंबर होती है तो वो पॉलिनोमियल होता है, और ये एक ही वेरिएबल है, इसलिए कौन सा पॉलिनोमियल है? वन वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल। इसको भी देखो नीचे वाले को, y square plus two, variable हमारा एक ही वेरिएबल है तो इसे बोलेंगे one variable, power whole number है तो इट इज़ पॉलिनोमियल। अभी मैं इनको लिख कर भी दिखाऊंगा, पहले हम ऐसे समझ लेते हैं। इसको देखो यहाँ बच्चों जो मेरा वेरिएबल है ना ये रूट के अंदर है। अब रूट को हम क्या बोलते हैं, वन अपॉन टू, तो वेरिएबल की पावर फ्रैक्शन में आ गई, तो वेरिएबल फ्रैक्शन में आ गई तो ये it is not a polynomial. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हो जाएगा, नीचे y की पावर क्या है वन, इसको ऊपर लेके जाओगे तो y की पावर माइनस वन हो जाएगी। तो बच्चों देखो जो होल नंबर है वो माइनस में थोड़ी ना होते हैं, क्योंकि ये तो पावर है बन जाएगा माइनस में, तो इसलिए it is not a polynomial. अब ये देखो इसका एक लास्ट पार्ट, अभी मैं इन्हें लिख के दिखाऊंगा बहुत तरीके से, है ना। ये पॉलिनोमियल है लेकिन बट बट बच्चों क्वेश्चन ने कहा था वन वेरिएबल वाला बताना है, बट ये वन वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल नहीं है। इसमें तीन अलग अलग वेरिएबल आ रहे हैं, एक्स वाई टी। पॉलिनोमियल तो है क्योंकि वेरिएबल की पावर होल नंबर में है, देख लो चाहे आप, ठीक है। It is poly it is polynomial but three variable वाला। आइए इनकी स्टेटमेंट लिखते हैं अब, आइए अब इनको स्टेटमेंट के साथ जानते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया था, ऐसे लिखोगे आप, it is polynomial in one variable, it is polynomial in one variable. अब देखो it is not polynomial as power is not whole number. बच्चों ये पॉलिनोमियल नहीं है क्योंकि जो आपका रूट में टी लिखा है, देखो मैं आपको लिख के दिखाता हूँ इस तरीके से, एक मिनट। ये जो रूट में टी है ना, रूट की जो बच्चों पावर होती है, रूट को होता है वन अपॉन टू बोलते हैं, ठीक है, वन अपॉन टू। अब ध्यान से देखेंगे, ये जो वन अपॉन टू है ये फ्रैक्शन में आ गया, तो पॉलिनोमियल कभी फ्रैक्शन में नहीं होती, वो होल नंबर में होते हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। ऐसे यहाँ पर देखो नीचे y plus two upon y में, इसमें ये पावर क्या है वन, ये ऊपर के किसमें हो जाएगी बच्चों, माइनस में हो जाएगी। होल नंबर माइनस में थोड़ी ना होता है, तो ये होल नंबर में नहीं, तो it is not a polynomial as power of y minus one which is not a whole number, ठीक है, वो होल नंबर में नहीं है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे यहाँ पर, ध्यान से देखो, it is polynomial in three variable. ये थ्री वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल है। ये बच्चों फेयर नोट्स मैं आपके लिए तैयार कर रहा हूँ ताकि आप इनको अपनी फेयर कॉपी में कर सको। अब ध्यान से देखेंगे, आगे चलते हैं। अब write coefficient of x square in each of the following. कह रहे हैं आपको कोफिशिएंट बताना है किसका, एक्स स्क्वायर का। तो यहाँ देखेंगे अब कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो बच्चों देखो एक्स स्क्वायर के आगे जो भी नंबर होगा, यहाँ पे जो भी होगा मल्टीप्लाई में, वही उसका कोफिशिएंट होता है। बट यहाँ पे तो कुछ नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, वन लिख देंगे, ठीक है। <clears throat> जहाँ कुछ नहीं होता वहाँ पे वन होता है। ऐसे यहाँ देखो two minus x square plus x cube. अब यहाँ पर देखिए कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या जाएगा बच्चों, माइनस वन, क्योंकि देखो एक्स स्क्वायर कोई डिजिट नहीं है तो क्या होगा, वन होगा, तो माइनस के साइन के साथ लिखा जाएगा। अब यहाँ पे आप अपने आप बता दोगे pi upon two x square plus x है, तो एक्स स्क्वायर के आगे क्या है, पाई अपॉन टू, तो जो उसका आगे होगा, जो उसके बिल्कुल नज़दीक होगा, नियर होगा, वही उसका क्या होगा बच्चों, पाई अपॉन टू। ये मैंने पाई बनाया, ठीक है, इसका कोफिशिएंट हो गया। Root two x minus one. अब इस क्वेश्चन में हमसे पूछा था एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट बताओ, लेकिन बच्चों हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर है नहीं, तो एक्स स्क्वायर है नहीं तो उसका कोफिशिएंट क्या हो जाएगा फिर, जीरो। भाई देखो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पूछा था, अब एक्स स्क्वायर ही नहीं है यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा फिर, जीरो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अब ये वाला देखेंगे, give one example each of a binomial of degree thirty five and a monomial of degree hundred. एक मिनट, तो बच्चों बाइनोमियल ऑफ डिग्री आपको ना डिग्री थर्टी फाइव रखनी है और बाइनोमियल का एग्जाम्पल देना है। तो हम यहाँ पे, मैंने यहाँ पे लिखा थ्री एक्स माइनस फोर, ये एक बच्चों बाइनोमियल हो गया। One, one term and second term, first and second, दो, दो हो गए, दो टर्म हो गई तो बाइनोमियल हो गया। कह रहे हैं कि डिग्री थर्टी फाइव रखें, तो बच्चों देखो एक्स की पावर हमने क्या रख दिया, थर्टी फाइव। जरूर नहीं आप यही एग्जाम्पल हो, आप और कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो अपने पास से। फिर क्या कहते हैं मोनोमियल ऑफ डिग्री, कह रहे हैं कि एग्जाम्पल लेना है आपको मोनोमियल का, डिग्री उसमें आपको क्या बतानी है, हंड्रेड। तो ध्यान से देखो मैंने यहाँ पे लिखा टू वाई लिख दिया, ये लो भाई ये क्या है, मोनोमियल है। कह रहे डिग्री इसकी हंड्रेड होनी चाहिए, तो लो भाई डिग्री हमने यहाँ पे हंड्रेड कर दिया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं हम फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे, write the degree of each of the following polynomial. कह रहे हैं कि आपको कुछ वो दिए हैं पॉलिनोमियल, इनकी आपको डिग्री बतानी है। तो डिग्री कैसे बताते हैं, हाईएस्ट पावर को बच्चों डिग्री बोलेंगे, ठीक है। इसमें हाईएस्ट पावर क्या है, थ्री, इसमें क्या हाईएस्ट पावर टू, इसमें क्या हाईएस्ट पावर, यहाँ पे वन होगा तो ठीक है वन हो जाएगा। यहाँ पे तो बच्चों वेरिएबल ही नहीं है तो हाईएस्ट पावर तो होगी नहीं वेरिएबल की, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो। तो फटाफट से अब मैं इसको लिख देता हूँ, तो ध्यान से देखेंगे।
अब दिखाई देगा देखो इसमें हाईएस्ट पावर क्या है बच्चों, जो हो जाएगा डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल थ्री। यहाँ पे क्या होगा डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल टू, यहाँ क्या होगा डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल वन, क्योंकि वेरिएबल टी है उसकी पावर क्या हो जाएगी वन हो जाएगी। और यहाँ पे देखो वेरिएबल नहीं है तो डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे नीचे ध्यान से question number five, classify the following as linear, quadratic and cubic polynomial. आपको बताना है कौन लीनियर पॉलिनोमियल है, कौन क्वाड्रेटिक, कौन क्यूबिक पॉलिनोमियल है। तो मैं आपको बता दूं बच्चों, जिसके ऊपर पावर टू है वो है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, जिसकी पावर थ्री है वो है क्यूबिक पॉलिनोमियल। अब देखो फिर से पावर टू आ गई तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, यहाँ पे पावर क्या है वेरिएबल की पावर वन होगी तो ये क्या होगा linear polynomial. Three T, T की पावर वन ये भी लीनियर पॉलिनोमियल, फिर से पावर टू आ गई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, यहाँ पे पावर क्या है थ्री तो क्यूबिक पॉलिनोमियल। अब इनको लिखते हैं फटाफट से। तो सभी को बच्चों हमने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है, कौन क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, कौन क्यूबिक है, कौन लीनियर है। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। तो इसी प्रकार बच्चों ये जो फेयर नोट्स है आप इनको अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके बच्चों शेयर कीजिए और सपोर्ट कीजिए अपने सर को, ताकि मैं चैप्टर थर्ड और भी कॉन्फिडेंस के साथ बनाऊं और इसी तरीके से आपको नोट्स प्रोवाइड करा सकूं। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज टू पॉइंट टू के साथ। तब तक के लिए बाय।